तो गाइस यहाँ पे हमारा सब कुछ हो चुका है, कोई और चीज़ नहीं बची है। तो किस पे चलते हैं अब, नेक्स्ट पार्ट पे चलते हैं। सो गाइस यहाँ तो हमारा कंप्लीट हो गया था इंसर्शन, राइट। अब नेक्स्ट स्टेप क्या है हमारा, नेक्स्ट स्टेप देख लेते हैं गाइस। ऐसा करते हैं, हमने यहाँ पे कौन सा इंसर्शन का तो लगा दिया है, अगला है क्या हमारा क्वेरी। तो ऐसा कर देते हैं क्वेरी ऑपरेशन भी परफॉर्म कर लेते हैं एंड देख लेते हैं कि हमारा कैसे ये फंक्शन परफॉर्म होगा, क्योंकि क्वेरी का जो पूरा लॉजिक है वो इम्प्लीमेंट करते हैं गाइस। अब तो यहाँ पे सबसे पहले जो हमारा ये throw new unsupported except operation exception था, इसे क्या कर दूंगा मैं, डिलीट कर दूंगा, क्योंकि अब इसकी मुझे ज़रूरत नहीं है। एंड गाइस यहाँ पे नॉन नलेबल यूआरआई पे तो सही है, लेकिन जो बाकी जगह लिखा हुआ है ये नॉन नलेबल, इसको क्या कर देते हैं, रिमूव कर देते हैं। बाकी का मुझे काम नहीं है। यूआरआई पे गाइस रहता है थोड़ा कि हमें नलेबल वो नहीं चाहिए, बाकी सबका इतना कोई इशू नहीं है। ओके, तो यहाँ पे क्या आ गया हमारा, यूआरआई आ गया, प्रोजेक्शन आ गया, selection, selection arcs and order by आ चुका है क्वेरी में। ये चीज़ें ऑलरेडी गाइस मैं आपको पैरामीटर्स एक्सप्लेन कर चुका हूँ, कौन सा पैरामीटर क्यों है, क्यों यूज करते हैं एंड कैसे इसकी वर्किंग है, राइट। तो सिंपल आप क्या कर लेंगे गाइस, सिंपल इसका इंप्लीमेंटेशन कर लेंगे, मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा। तो गाइस यहाँ पे सबसे पहले हमें क्या करना है, यहाँ पे सबसे पहले मुझे फिर से हम क्या एक्सेस करेंगे अपना एसक्यूलाइट डेटाबेस, क्योंकि इस बार क्या करना है, पिछली बार गाइस हमने जब इंसर्शन करा था राइट, तो इंसर्शन में क्या करा था, राइट करा था उसके अंदर। अब क्या करना है, मुझे रीड करना है। तो यहाँ पे क्या कर लेंगे, सिंपल रीडेबल डेटाबेस एक्सेस कर लेंगे। तो यहाँ पे गाइस हमारा सबसे सही वो क्या है, जो हमारा एम टास्क डीबी हेल्पर था उसको सिंपल क्या कर देंगे, रीडेबल डेटाबेस से एक्सेस कर लेंगे। ये क्या था हमारा फर्स्ट स्टेप था, जिसके थ्रू हम क्या कर लेंगे, अपने डेटाबेस को एक्सेस करेंगे, रीड करेंगे। फिर गाइस सेम चीज है, हम क्या यूज करेंगे, यहाँ पे मैचर यूज करेंगे अपना। तो यहाँ पे किस नाम से बना लेंगे, मैच के नाम से बना लेंगे। सेम गाइस जो हमने यहाँ पे किया था राइट, यहाँ पे जैसे हमने मैचर करा था सेम वैसे ही हमें अब हमें क्या करना है, यहाँ पे भी इम्प्लीमेंट करना है। और क्या पास कर देंगे इसके अंदर, यूआरआई। अब क्या कर लेंगे गाइस, जैसे यहाँ पे हमने क्या करा था, हमारी यूआरआई रिटर्न हो रही थी राइट। अब गाइस इस चीज में कंफ्यूज मत होना, क्योंकि जैसे यहाँ पे था मैंने आपको ऑलरेडी बताया था, हमारे इंसर्ट, क्वेरी, डिलीट हर चीज का जो रिटर्न टाइप होता है वो डिफरेंट होता है। ये चीज़ हम लोगों ने बहुत डिटेल में डिस्कस करी है पुराने कोर्सेज में कि जो हमारा इंडिविजुअल क्वेरी हो गया, डिलीट हो गया, अपडेट हो गया, एंड इन सब का जो रिटर्न टाइप होता है वो डिफरेंट होता है। कोई कर्सर रिटर्न करता है, कोई इंटीजर रिटर्न करता है, कोई यू आर आई रिटर्न करता है, राइट। अलग अलग रिक्वायरमेंट है, अलग अलग उसका क्या है, वर्किंग है, राइट। तो हमारा जो क्वेरी है वो क्या रिटर्न करता है, कर्सर रिटर्न करता है। तो यहाँ पे क्या क्रिएट कर लेते हैं, एक कर्सर का वेरिएबल कर लेते हैं, जो क्या करेगा, हमें कर्सर रिटर्न करेगा। तो यहाँ पे रिट्रीव के नाम से R E T short form रख लेते हैं, रिट्रीव कर्सर ओके तो जो हमें कर्सर रिटर्न होके आएगा। अब यहाँ पे क्या यूज़ कर लेते हैं, अपनी स्विच यूज़ कर लेते हैं। स्विच में सिंपल क्या यूज़ कर लेंगे, हम मैच यूज़ कर लेंगे एंड यहाँ पे क्या दे देते हैं, केस दे देते हैं। तो फर्स्ट केस कर लेते हैं गाइस, हमारा फर्स्ट केस कौन सा है, टास्क के नाम से है। तो यहाँ पे क्या आ गया, हमारा फर्स्ट केस आ गया टास्क। और यहाँ पे क्या कर लेंगे गाइस, सिंपल जो हमारा रिट्रीव कर्सर था, राइट, इसमें स्टोर कर लूंगा मैं। तो यहाँ पे क्या डीबी अपना क्या आ गया, डेटाबेस का हमारा ऑब्जेक्ट यूज कर लिया है यहाँ पे। और क्या करेंगे हम यहाँ पे क्वेरी करेंगे गाइस, ओके। तो यहाँ पे हम क्वेरी में क्या क्या करेंगे, सबसे पहले गाइस यूज करेंगे हम क्या, टेबल का नेम, ओके। तो ये आ गया टेबल नेम। अब गाइस यहाँ पे एक चीज़ और, अगर किसी ने जो जो हमारी कौन सी पेट डीबी क्लास का पूरा इंपोर्ट नहीं कर रखा है, तो यहाँ पे पेट डीबी नेम में जो ये वाला था, जो हमने एक कॉन्ट्रैक्ट क्लास का पूरा ये कर रखा है, अगर आपका ये नहीं होगा तो फिर यहाँ पे एरर आएगी। तो आपको task entry, task task contract class dot task entry पूरा यहाँ पे लिखना पड़ेगा, तब जाके वो आएगा, राइट। तो देख लेना गाइस, इसका आपका होना चाहिए लिखा हुआ, ओके। फिर क्या आ गया हमारा प्रोजेक्शन आ गया गाइस। प्रोजेक्शन के बाद क्या आ गया हमारा सिलेक्शन आ गया। सिलेक्शन के बाद सिलेक्शन आर्क्स आ गया एंड सिलेक्शन आर्क्स के बाद क्या आएगा हमारे पास नल आ गए। ऑर्डर बाय हमारा कुछ है नहीं, ये भी क्या आ गया हमारा नल आ गया और सॉर्ट ऑर्डर बाय कर देते हैं, राइट। और यहाँ गाइस यहाँ पे इसे टर्मिनेट करके मैं क्या कर देता हूँ, सिंपल ब्रेक कर देता हूँ अपने केस को, ओके। ये क्या हो गया गाइस हमारा, हमारा यहाँ पे सिंपली हमने क्या करा, मैच करा, केस में गया, तो डेटाबेस से क्वेरी करनी थी वो करी उसने, और किस में कर्सर में स्टोर कर ली, रिट्रीव कर्सर में स्टोर कर ली, जो ऑलरेडी हम यहाँ पे ऊपर क्या कर चुके थे, क्रिएट कर चुके थे। और क्या क्रिएट कर लेते हैं गाइस, ये तो हो गया हमारा एक टास्क। एक डिफॉल्ट केस अपना कर लेते हैं कि जिसमें हमारी कोई वैल्यू ना जनरेट हो, मतलब यूआरआई प्रोसेस ना हो। तो यहाँ पे क्या कर देंगे, थ्रो कर देंगे, न्यू अनसपोर्टेड ऑपरेशन ही यूज कर लेते हैं गाइस, एंड मैसेज दे देते हैं यहाँ पे unknown unknown URI, okay. And unknown URI में गाइस क्या पास कर देंगे हम, यूआरआई पास कर देंगे ताकि वो शो हो जाए। एंड यहाँ पे क्या हो गया हमारा स्विच केस पूरा हो गया है गाइस। और अब क्या करना है गाइस, जो यहाँ पे हमारा रिट्रीव कर्सर था, राइट, अब मुझे इसे अपडेट भी करना है कि इसकी वैल्यू अपडेट हो गई है। तो यहाँ पे रिट्रीव कर्सर पे हम क्या यूज करेंगे, कंटेंट रिजॉल्वर यूज करेंगे। तो यहाँ पे क्या आ गई हमारे सेट नोटिफिकेशन यूआरआई, फिर क्या आ गया हमारा गेट कॉन्टेक्स्ट आ गया, और फिर क्या यूज करेंगे गाइस, हम अपना कंटेंट रिजॉल्वर यूज करेंगे और इसमें क्या पास कर देंगे, जो हमारी यूआरआई होगी, राइट। तो गाइस इसी के ये क्या हो गया हमारा नोटिफिकेशन सेट हो गई किसके थ्रू, कंटेंट रिजॉल्वर के थ्रू, और उसमें क्या पास कर दी हमने, यूआरआई पास कर दिया है। और एक लास्ट स्टेप बचा है, वो क्या है गाइस, क्योंकि हमें यहाँ पे कुछ रिटर्न नहीं करा है तो मुझे क्या रिटर्न करना है, जो हमारा रिटर्न रिट्रीव कर्सर था वो हमने यहाँ पे क्या कर दिया, रिटर्न कर दिया। तो इसी के साथ गाइस क्या हो गया, मेरा पूरा हो गया है क्या क्वेरी मेथड। यहाँ पे हमारे पास projection, selection, selection order by था। हमने सिंपल क्या करा गाइस, एक डेटाबेस का क्या क्रिएट करा है, यहाँ पे ऑब्जेक्ट क्रिएट करा जिससे हमने किससे लिंक कर दिया, रीडेबल डेटाबेस से लिंक कर दिया, यूआरआई मैचर यूज करा, जो हमारा रिटर्न टाइप था, राइट। क्वेरी में जो रिटर्न टाइप होता है वो क्या होता है, एक कर्सर होता है, तो हमने कर्सर टाइप का एक क्या कर लिया, क्रिएट कर लिया, वेरिएबल क्रिएट कर लिया रिट्रीव कर्सर के नाम से, एंड सिंपल उसमें मैच करने के बाद अपने टास्क में ऑपरेशन हमने इंप्लीमेंट कर दिया। कौन सा क्वेरी ऑपरेशन, इन क्वेरी ऑपरेशन में हमने क्या क्या दे दिया, टेबल नेम दे दिया, प्रोजेक्शन, सिलेक्शन, सिलेक्शन आर्क्स दे दिए, ऑर्डर बाय दे दिया, और सिंपल उसे ब्रेक करके एक डिफॉल्ट कंडीशन दे दी कि इन टर्म्स अगर हमारा कोई ये कोड रन ना हो क्वेरी का। उसके बाद सिंपल क्या करा, मैंने अपडेट कर दिया किसको, कंटेंट रिजॉल्वर के थ्रू नई क्वेरी पे, एंड रिटर्न कर दिया जो हमारे पास अब नई कर्सर आया था उसे रिटर्न कर दिया। ओके, तो ये तो हो गया गाइस हमारा एक पार्ट। अब ये क्या है, खाली लॉजिक लॉजिक है। ये क्या हो गया, हमारा क्वेरी का लॉजिक इंप्लीमेंट हो गया कि इसमें कंटेंट प्रोवाइडर में। अब मुझे क्या करना है, इसे इंप्लीमेंट करना है। इंप्लीमेंट कहाँ करेंगे गाइस हम इसे, मेन एक्टिविटी में। एंड मेन एक्टिविटी में क्यों करेंगे, क्योंकि गाइस जब आप क्लिक करोगे तो आपको कहाँ देखना है, मेन एक्टिविटी में देखना है। तो मेन एक्टिविटी में ही क्वेरी परफॉर्म होगी, तो मेन एक्टिविटी में क्या होगा, इसका इंप्लीमेंटेशन होगा। तो गाइस इसका थोड़ा सा फॉन्ट बड़ा कर लेते हैं सिंपल। एंड uh, ये किसमें इंप्लीमेंट करेंगे अपना क्वेरी गाइस। अगर आपको याद हो यहाँ पे मैंने क्या करा था, आ, मैंने आपको ऑलरेडी गाइस ये चीज़ बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं, जो हमारा क्वेरी या ऐसे भी जो उससे भी ऑपरेशन होता है जिसमें टाइम लगता है, टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है। Networking का तो गाइस होता ही होता है, बट जो हमारा गाइस डेटाबेस होता है उसमें भी क्या बहुत सारी प्रोसेसिंग लगती है, जो अगर हम उसे फोरग्राउंड में रन करेंगे, मेन थ्रेड पे रन करेंगे, तो हमारा क्या हो जाएगा, जो पूरा लॉजिक है वो क्या हो जाएगा, हमारा स्टक हो जाएगा यूआई। ओके, तो इसलिए हम कहाँ करते हैं इसे हमेशा बैकग्राउंड में रन करते हैं, बैकग्राउंड थ्रेड में। एंड यहाँ पे क्या है, हमारा जो लोडर है उसका क्या है, बैकग्राउंड में क्वेरी रन करेंगे। ओके, तो यहाँ पे क्या आ गया, हमारा लोड इन बैकग्राउंड आ गया। एंड इसमें क्या इंप्लीमेंट कर देते हैं, अपना क्वेरी इंप्लीमेंट कर देते हैं। तो यहाँ पे लोड कर देते हैं अपना क्या डेटा। इसके लिए क्या यूज करेंगे गाइस, ट्राई कैच ब्लॉक करेंगे, क्योंकि हमें अगर इसमें कोई एरर आती है हमें वो भी कैच करनी है, राइट, कोई एक्सेप्शन क्रिएट होता है, तो इसलिए हम क्या यूज करें, ट्राई कैच ब्लॉक यूज करेंगे। और सिंपल क्या यूज कर लेंगे, क्योंकि मुझे रिट्रीव करना है इस वक्त डेटा, तो हम यूज कर लेंगे इसमें get content resolver dot query, और यहाँ पे क्वेरी कर लेंगे गाइस सिंपल कंटेंट रिजॉल्वर पे हम। एंड क्वेरी कौन सी करेंगे, जिसमें हमारा क्या होगा, यूआरआई होगा, प्रोजेक्शन होगा, सिलेक्शन आर्क्स होगा। यहाँ पे सिंपल हमने क्या ले ली, अपनी क्वेरी ले ली। और सबसे पहले क्या करेंगे गाइस, इसमें जो हमारा टास्क एंट्री था, टास्क एंट्री में हमारा क्या है, कंटेंट यूआरआई है। यहाँ पे क्या हो गया हमारा, सबसे पहले आ गया कंटेंट यूआरआई। बाकी वैल्यूज क्या हो गई गाइस हमारी, यहाँ पे नल हो गई, तो यहाँ पे क्या दे देंगे, नल दे देंगे सिंपल। लास्ट क्या है गाइस हमारा, जो हमारी गाइस अब क्या करनी थी, प्रायोरिटी का भी चाहिए था मुझे कि प्रायोरिटी भी वो क्या करे, हमें शो करे। तो यहाँ पे क्या कर लेते हैं, कॉलम प्रायोरिटी को भी ले लेते हैं। तो मुझे यहाँ पे क्या करना था, दो कॉलम्स की क्या करनी थी, क्वेरी करनी थी, राइट। तो यहाँ पे क्या हो गया, वो हमारा पूरा हो गया। अब क्या कर लेते हैं, सिंपल गाइस यहाँ पे कैच ब्लॉक और यूज कर लेते हैं। कैच में यहाँ पे क्या दे देते हैं, एक्सेप्शन दे देते हैं, एक्सेप्शन ई, इसकी लिख देते हैं लॉग फाइल एक गाइस। तो यहाँ पे क्या आ गया हमारा लॉग, तो यहाँ पे आ गया गाइस हमारा लॉग, लॉग डॉट ई, और यहाँ पे क्या दे देंगे हम, टैग दे देंगे। यहाँ पे टैग आ गया हमारा। और यहाँ पे मैं क्या ले दूंगा कि अगर ये फेल्ड हो जाएगा क्या डेटा लोड करने में, राइट, क्वेरी में failed to load data asynchronously, तो यहाँ पे क्या हो गया, फेल हो चुका है इसे डेटा लोड करने में। और सिंपल क्या कर देंगे, ऐसा करते हैं इसका स्टैक जो स्टैक ट्रेस है, मतलब ये कहाँ से हमारी एरर जनरेट हुई है उसे प्रिंट करवा देंगे। सिंपल क्या रिटर्न करवा देंगे हम, यहाँ पे नल रिटर्न करा देंगे। ओके, तो यहाँ पे क्या हो गया हमारा ये, ये एक पार्ट पूरा हो गया है ये।